श्री रमेश शिंदे जी भारतीय वायुदल में अभियंता के रूप में कार्यरत थे। तत्पश्चात गत 20 वर्षों से आप Hindu धर्म प्रसार का पूर्णकालीन कार्य कर रहे हैं। आप हिन्दू जनजागृति समिति के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। आपने Hindu राष्ट्र क्यों आवश्यक है, बुद्धिजीवियों का अहंकार, मनुस्मृति जलाए अथवा इसका अभ्यास करे, लव जिहाद एवं धर्म परिवर्तन एवं धर्मांतरितों का शुद्धिकरण तथा भारतीय अर्थव्यवस्था पर नया आक्रमण, हलाल जिहाद ऐसे ग्रंथों का संकलन किया है। विविध समाचार प्रणालियों पर, चैनलों पर आप चर्चा सत्र में Hindu धर्म का पक्ष प्रभावी रूप से रखते हैं। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि आप ब्रेकिंग इंडिया का षड्यंत्र निष्फल करने की आवश्यकता इस विषय पर हमारा मार्गदर्शन करें।
सभी को नमस्कार। जगतगुरु भगवान श्री कृष्ण तथा हमारे प्रेरणा स्रोत सच्चिदानंद परब्रह्म डॉक्टर आठवले जी, यहाँ पर उपस्थित सभी संत, मान्यवर सभी को नमस्कार। दो दिन पहले आ, हमने एक विषय यहाँ पर प्रस्तुत किया था कि नैरेटिव्स का वॉर कैसे चल रहा है और उस युद्ध में हमें क्या प्रयास करने हैं। उसी का एक अंग यदि हम कह सकते हैं इसको कि बौद्धिक स्तर पर एक आक्रमण, ये ब्रेकिंग इंडिया फोर्सेस जिनको कहा जाता है कि विभाजनवादी शक्तियाँ, तो ये जो विभाजनवादी शक्तियाँ भारत में कार्यरत है तो वो किस प्रकार से कार्य कर रही है और हम जो अपनी एक सोच लेकर के कार्य कर रहे हैं उसका परिणाम सफल क्यों नहीं हो रहा है, इसके संदर्भ में हमें इस दृष्टिकोण से आज का विषय रहेगा। वास्तविकता में हमें ये सोच रखनी होगी कि युद्ध का एक नियम होता है कि जहाँ राज्य होगा वहाँ आक्रमण होगा, और जहाँ पर एक्सपांशनिस्ट यानी अपने सीमाओं का विस्तार करने की इच्छा रखने वाली शक्तियाँ होगी, जैसे चीन हमेशा भारत की सीमा में घुसने का प्रयास करता है, तो ऐसी शक्तियाँ जहाँ पर होगी तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें निश्चित रूप से होगी। तो इस दृष्टिकोण से ये जो विषय है वो हमें जान करके लेना बहुत आवश्यक है। और इसके पीछे जो शक्तियाँ है, ब्रेकिंग इंडिया फोर्सेस के पीछे जो शक्तियाँ है, अधिकतर तो वामपंथी विचारधारा के लोग हैं या कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग हैं, और वो इन शक्तियों के आधार पर कैसे हमारी संस्थानों में घुस करके भारत के विरुद्ध ही हमारे यहाँ पर मानसिकता तैयार करने का प्रयास करते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हम देखेंगे कि हम अपने बच्चों को स्कूलों में भेजते हैं, अच्छे कॉलेज में भेजते हैं, अच्छे यूनिवर्सिटी में उनको प्रवेश मिले, एडमिशन मिले, इसके लिए प्रयास करते हैं। क्योंकि हमारा सोचना यह रहता है कि वो अच्छे यूनिवर्सिटी में जाएगा तो उसको अच्छी शिक्षा मिलेगी, और अच्छी शिक्षा मिलेगी तो वो अच्छा कुछ कर पाएगा। लेकिन ये अच्छा करना राष्ट्र के हित में होगा या नहीं होगा, इस दृष्टिकोण से कहीं पर विचार नहीं होता है। और इसलिए हमारे देश की यूनिवर्सिटीज़, यदि हम इसको कहेंगे कि ये एजुकेशन सेंटर से ज़्यादा ये प्रोपोगंडा सेंटर बन रहे हैं, और प्रोपोगंडा सेंटर बन करके वहाँ पर से हम ही अपने पैसे खर्च करके हमारे ही बच्चों को देश के देशद्रोही बनाने का प्रयास कर रहे हैं, तो फिर इसे हमें बहुत गंभीरता से सोचना होगा। क्योंकि शिक्षा का संस्कार से संबंध तो सेक्युलरिज्म ने निकाल दिया, और इसलिए ये जो शिक्षा का उपयोग करके भारत के ही युवाओं को, भारत तेरे टुकड़े होंगे के नारे देने वाले विदेश से नहीं आए थे, ना तो किसी गद्दार के घर से वो आए थे, वो यहीं से बच्चे थे। लेकिन ब्रेन वॉशिंग इस तरीके से किया जा रहा है कि वो भारत के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं, और इसलिए इसको हमें समझना बहुत आवश्यक है। इसी के लिए शिक्षा और संस्कार, इसके लिए हम गुरुकुल या हमारी शिक्षा पद्धति का पुरस्कार करते हैं, तो इस दृष्टिकोण से हमें इसको जानना भी बहुत आवश्यक है। अभी जैसे उदाहरण के रूप में हम देखेंगे तो हमेशा वामपंथी या जो भी कम्युनिस्ट होते हैं तो अपने आप को वो अलग तरीके से दिखाने का प्रयास करते हैं कि हम तो बहुत मानवतावादी करते हैं, कार्य करते हैं, पर्यावरण के लिए कौन कार्य करता है, हम ही करते हैं। ग्रेटा थनबर्ग से लेकर के सारे जितने सारे नाम ले लीजिए, हर जगह पर वामपंथी दिखाई देते हैं। लेकिन वामपंथी सत्ता में कैसे आते हैं, क्या कभी इसका इतिहास हमने देखा है? पूरे विश्व के कम्युनिस्ट हिस्ट्री में केरल में पहली बार वो डेमोक्रेटिक सिस्टम में चुन करके आए हैं, नहीं तो कहीं पर भी इस प्रकार से वो सत्ता में नहीं आए हैं। इसलिए हमें इसको जानना होगा कि हर जगह पर रक्त रंजित क्रांति हुई है, और उसके बाद ही वामपंथी सत्ता में आए हैं। ये पुस्तक है ब्लैक बुक ऑफ कम्युनिज्म। इसको विश्व के छह लेखकों ने लिखा है अलग-अलग प्रांतों से। इस पुस्तक को हमें समझना चाहिए और उसके अंदर जो लिखा हुआ है कि जो कम्युनिस्ट थे उन्होंने रशिया में करीब करीब ढाई करोड़ लोगों की हत्याएं की बोल्शेविक क्रांति में। फिर उसके बाद में पैंसठ मिलियन यानी साढ़े छः करोड़ लोगों की हत्या उन्होंने माओ झेडोंग के नेतृत्व में चाइना में की। दो मिलियन यानी बीस लाख लोगों की हत्या कंबोडिया में की। और भी ऐसे ही ईस्ट अफ्री ईस्टर्न यूरोप या लैटिन अमेरिका, अफ्रीका, तो ये सारे प्रदेशों में दस करोड़ से ज़्यादा लोगों की जिन्होंने हत्या की है वो अपने आप को सेक्युलर, मानवतावादी, पर्यावरणवादी इस प्रकार से प्रचारित करते हैं। और ये इतिहास किसी को जिसको पता नहीं है वो दुर्भाग्य से इनके जाल में फंसते हैं। और इसलिए हमारे जो जेएनयू या जो यूनिवर्सिटीज़ है तो वहाँ के जो बच्चे हैं वो उनके जाल में फंसते हैं, उनको पता ही नहीं कि वास्तविकता में कौन सी विचारधारा से है ये। और इसके लिए जो नक्सलवाद जो भारत में यहाँ पर पसार रहा है या बहुत सारे राज्यों में जिसको रेड कॉरिडोर कहा जाता है, तो ये रेड कॉरिडोर को जो निर्माण हुआ है वो इसी आधार पर हुआ है। इसलिए ये जो बातें हैं इनको हमें समझना होगा। अभी ये भारत के यूनिवर्सिटीज़ में विभाजन का जो एक षड्यंत्र कर रहे हैं, तो ये षड्यंत्र किस माध्यम से चल रहा है? तो हमारे देश में पचहत्तर साल से तो डेमोक्रेसी है, पचहत्तर साल से तो जो संविधान डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने लिखा उसके आधार पर राज चल रहा है। कोई मनुस्मृति के आधार पर भारत में राज्य नहीं चल रहा है। लेकिन आज यदि आप देखेंगे तो मैं जो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ उसके अंदर महिषासुर शहादत दिवस, यानी महिषासुर ने बलिदान किया, इसका शहादत दिवस जेएनयू में मनाया जा रहा है। यानी आप उसको देख सकते हैं कि किस प्रकार से महिषासुर का शहादत दिवस यूनिवर्सिटीज़ में मनाया जा रहा है। अभी यहाँ पर इसको आइडियोलॉजी क्या उन्होंने बनाई है? According to Adivasi legends, Durga who was sent by a foreign invaders who have been called God in Brahmanical scriptures and are today known as Dvijas.
तो ब्राह्मण विदेशी थे, उन्होंने दुर्गा को भेजा। किसको? क्योंकि महिषासुर मूल निवासी था यहाँ का और ब्राह्मण बाहर से आए थे, तो उन्होंने दुर्गा को भेजा। और फिर आगे इतनी गंदी शब्दों में वो हमारे देवताओं के बारे में, ये सारे जेएनयू के पोस्टर्स और इसके अंदर का है। The Aryans hired a sex worker called Durga who enticed Mahishasura into marriage and killed him after nine nights after honeymooning during sleep. तो इस दृष्टिकोण से हम देख सकते हैं कि माँ दुर्गा को एक वेश्या के रूप में वहाँ पर वो प्रदर्शित करते हैं, बताते हैं, और ये सारा प्रचार हमारे यूनिवर्सिटी में चल रहा है। और हम सोच रहे हैं हमारे बच्चों को भेज रहे हैं, क्यों भेज रहे हैं? हम अच्छा पढ़ने के लिए। ये कौन सी अच्छी पढ़ाई है? ये सारा एजेंडा लेकर के सब लोग काम कर रहे हैं और यही भारत विरोधी मानसिकता हमारे बच्चों में तैयार कर रहे हैं। अब जैसे महिषासुर मूल निवासी था, वैसे उनके दृष्टिकोण से रावण भी मूल निवासी था। और प्रभु श्री राम तो आर्यवंश के थे, तो प्रभु श्री राम ने उनकी, रावण की हत्या की। तो इसलिए उनका कहना है कि आप रामलीला मनाते हैं तो हम रावण लीला मनाएंगे और हम रावण की पूजा करेंगे और राम का दहन करेंगे। अब रावण पुलत्स्य ऋषि का पुत्र है, ये तो जानते भी नहीं वो, यानी रावण दशग्रंथि ब्राह्मण है, लेकिन उनको मूल निवासी बना रहे हैं। और ना कोई हिस्ट्री पढ़ना चाहता है, ना कोई शास्त्र पढ़ना चाहता है, लेकिन सिर्फ ब्राह्मण विरोधी विचारधारा बनाना, हिंदू धर्म विरोधी विचारधारा बनाना और इसके लिए इस माध्यम को उपयोग करना। तो ये हम देख सकते हैं कि हमारे यूनिवर्सिटीज़ में क्या चल रहा है, ब्रेकिंग इंडिया फोर्सेस कैसे काम कर रहे हैं, इसका ये सबसे बड़ा उदाहरण है। ये डेमोक्रेटिक स्टूडेंट्स यूनियन का पोस्टर देखिए, फ्रीडम फॉर कश्मीर, यानी कश्मीर को स्वतंत्रता दीजिए, ये पोस्टर जेएनयू में लगा हुआ है। उसके बाजू में पोस्टर लगा है इंडियन आर्मी रेपस, यानी भारतीय सेना हमारे ऊपर बलात्कार करती है। ये विदेशी एजेंडा नहीं है, ये हमारे यूनिवर्सिटीज के अंदर चलने वाला एजेंडा है। और हम ये सोच रहे हैं कि हमारे विद्यालयों में यदि हमारे बच्चों को एडमिशन मिल गया बहुत अच्छी जगह पर, तो हमारे बच्चे तो बहुत अच्छे हो जाएंगे। इससे क्या अच्छा होगा?
हमारे यहाँ पर नक्सलवादी जब हमारे जवानों की हत्या करते हैं तो जेएनयू में मिठाई बांटी जाती है। लेकिन इन सब चीज़ों के बारे में हम अवगत नहीं है। हम सोच रहे हैं हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, लेकिन आने वाली हमारी जो एजुकेटेड पीढ़ी है, जो पीएचडी करने वाले हैं, जो पोस्ट ग्रेजुएशन करने वाले हैं, उनके दिमाग में यदि इस प्रकार का एजेंडा यदि डाला जाएगा तो कैसे वो भारत के साथ में रहेंगे। इसलिए इस एजेंडा को हमको समझना होगा। ये स्वस्तिक को उन्होंने किस प्रकार से आप देख सकते हैं, फांसीवाद, स्वस्तिक को उन्होंने फांसीवाद के लिए फांसी का खंबा करके उन्होंने प्रेजेंट किया है। इस स्वस्तिक को वो, ये आपने केजरीवाल के सभा में भी देखा होगा स्वस्तिक को किस प्रकार से ऐसे ही। तो फासिज्म क्या है? भारत का स्वस्तिक फासिज्म है। यानी ये जो मानसिकता वो तैयार कर रहे हैं, ये सारे बच्चे जो है ये सारे भारतीय हैं और ये हमारे ही यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, हम ही टैक्स पे कर रहे हैं। वहाँ पर जो पढ़ाने वाले जो लोग हैं वो भी भारत के हैं, लेकिन एजेंडा कौन सा चला रहे हैं। इसलिए ये जो ब्रेकिंग इंडिया फोर्सेस है इसके बारे में हमें बहुत गंभीरता से सोचना होगा, अन्यथा ये फोर्सेस हमारे ही देश में हम लोगों के आने वाली पीढ़ी को हमारे ही शत्रु करके खड़े करेंगे, तो फिर लड़ना बाहर से कहाँ, अंदर से हमें लड़ना पड़ेगा। इसलिए इन चीज़ों को जानना हमें बहुत आवश्यक है। ये एक, अ, 2016 का रोहित वेमुला ये इंसिडेंस हम सब जानते हैं। 17 जनवरी 2016 2016 को रोहित वेमुला को यूनिवर्सिटी के हॉस्टल उससे निकाल दिया। अब वो कौन से स्टूडेंट यूनियन का मेंबर था? Ambedkarite students union. इस यूनियन की स्पेशलिटी क्या है? तो याकूब मेमन को फांसी नहीं होनी चाहिए, इसके लिए जो आंदोलन पूरे भारत में चला वो उस संगठन ने किया। यानी भारत के विरुद्ध जिसने 26/11 का हमला प्लान किया, भारत के विरुद्ध जिसने बॉम्ब ब्लास्ट किए, उसको फांसी नहीं होनी चाहिए, इसके लिए अंबेडकर स्टूडेंट्स यूनियन प्रयास कर रहा है और उस स्टूडेंट्स यूनियन का सदस्य है रोहित वेमुला। अब रोहित वेमुला को जैसे ही निकाला गया, पूरे देश में स्टूडेंट्स यूनियन का प्रोटेस्ट चालू हुआ और ये बताने चालू किया कि नहीं, ब्राह्मणवाद के कारण से उसको निकाला गया या जो भी है। अब उसका सबसे बड़ा दुख ये था कि उसको 25,000 रुपीज़ स्टाइपेंड मिलता था, विद्या वेतन, वो बंद हो गया। इसके लिए उनका वो दारू सिगरेट का खर्चा कहाँ से निकलेगा? वैसे भी वो पीएचडी सालों साल करते रहते जेएनयू में, बूढ़े होने तक उनकी पीएचडी चलती है। क्यों चलती है? क्योंकि उनको इस तरीके का स्टाइपेंड मिलता है। और इसलिए इस माध्यम से ये जो मूवमेंट चला, उसके बाद में जस्टिस रूपनवाल कमेटी का गठन किया केंद्र सरकार ने। जस्टिस रूपनवाल कमेटी का जब रिपोर्ट आया, उस रिपोर्ट के अंदर लिखा कि रोहित वेमुला दलित था ही नहीं, रोहित वेमुला ओबीसी था। तो जो दलितवाद के नाम पर जो आंदोलन चलाया गया वो किस लिए चलाया गया? पूरे भारत को ये प्रेजेंट किया गया दलितों के ऊपर यूनिवर्सिटीज में अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, और जुडिशियल रिपोर्ट कह रहा है कि वो तो दलित ही नहीं है। तो कैसे झूठ को प्रचारित किया जाता है, इसको हमें समझना होगा। वास्तविकता में भारत के पूरे इतिहास में कभी किसी यानी दलित को कोई पर्यायी शब्द ही नहीं। हमारे संस्कृत के शब्दावली में दलित इस तरीके का कोई शब्द ही नहीं है। तो ये शब्द जो है ये सारे बाहर के शब्द ला करके हमारे यहाँ पर ना तो भारत में स्लेवरी गुलामी थी, ना तो किसी को दलित समझा जाता था। तो फिर इस तरीके का प्रचार क्यों भारत में चल रहा है, इसके माध्यम से वो क्या करना चाहते हैं, इसको हमें देखना होगा। अभी इसी साल फरवरी 2023 को मुंबई के आईआईटी में दर्शन सोलंकी इस लड़के ने सुसाइड किया। जिस दिन उसने सुसाइड किया, नेक्स्ट डे ना इन्वेस्टिगेशन हुआ है ना कुछ हुआ है। मुंबई आईआईटी के अंदर मोर्चा निकाला गया, प्रभु श्री राम को गालियां दे दी गई। और ये जो मोर्चा निकाला उस संगठन का नाम है अंबेडकर पेरियार फुले स्टडी सर्कल। इन्होंने मोर्चा निकाला, ब्राह्मणों को गालियां देना शुरू किया, Hindu धर्म को गालियां देना शुरू किया, ये सब कुछ हो गया। बाद में दर्शन सोलंकी का सुसाइड नोट मिला। उस सुसाइड नोट में उसने कहा कि मैं किसके कारण से आत्महत्या कर रहा हूं, तो उसका नाम है अरमान इकबाल खत्री, वो है मुसलमान। तो दर्शन सोलंकी ने उसके साथ इस्लाम के बारे में कुछ बात की थी, जिसके कारण से वो अरमान इकबाल खत्री जो है उसको डरा रहा था कि मैं तुमको मारूंगा। इससे उसके मन में डर तैयार हुआ और उसने जाकर के अपने हॉस्टल से सिक्स फ्लोर से जंप किया और सुसाइड कर दिया। जिस दिन यह सुसाइड नोट मिला, नेक्स्ट डे ये अंबेडकर पेरियार फुले स्टडी सर्कल गायब हो गया। यानी जब तक कोई आरोपी नहीं था तब तक Hindu धर्म आरोपी था, ब्राह्मण आरोपी था, सब लोग आरोपी थे। जिस दिन उसकी सुसाइड के लिए रिस्पॉन्सिबल मुसलमान है ये सामने आ गया, उस दिन सारा प्रोटेस्ट और सब कुछ बंद। यानी ये कैसे, यदि हम देखेंगे कि किस प्रकार से ये षड्यंत्र चला रहे हैं, भारत में ही भारत के विरुद्ध जो ये षड्यंत्र चला रहे हैं, इसलिए हमें इस दृष्टिकोण से जानना होगा कि भारत के ईसा पूर्व थर्ड सेंचुरी में भारत में जो ट्रैवलर्स आए, जो इंटेलेक्चुअल्स आए, उसमें मेगास्थनीस का नाम है, ह्वेनसांग का नाम है, अल-बरूनी का नाम है, इब्न बतूता का नाम है। इन्होंने 2000 साल का भारत का इतिहास जो है उसका वर्णन किया है और ये 2000 साल के इतिहास में कहीं पर भी किसी ब्राह्मण ने किसी पिछड़े जाति के व्यक्ति के ऊपर अन्याय अत्याचार किया है, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। तो 2000 साल के इतिहास में कहीं नहीं लिखा गया, आज कहां से ये आ गया? इसलिए इस एजेंडा को हमको समझना चाहिए कि ये एजेंडा क्रिएट किया जा रहा है। और इस दृष्टिकोण से हमारे यहाँ पर अभी तो जेएनयू में सारे बोर्ड लगे, न्यूज़ में आ गए, ब्राह्मणों भारत छोड़ो। अब वो कहाँ जाएंगे? हम कह रहे हैं कि हमारा चातुर्वर्ण्य सिस्टम है और प्रचार क्या किया जा रहा है, ब्राह्मणों भारत छोड़ो। यानी किस प्रकार से एजेंडा चलाया जा रहा है इसको हमें समझना होगा। और इसलिए मैंने जो कहा कि एजुकेशन सेंटर्स, ये डिवीजन सेंटर्स भारत में बन रहे हैं और इसलिए हमें ये समझना होगा। अब ये एक नया मूवमेंट आप सबको पता है, जय भीम जय मीम। ये जो जय भीम जय मीम का जो मूवमेंट चल रहा है, इस मूवमेंट के बारे में डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर इस्लाम के बारे में क्या कहते हैं? डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर इस्लाम के बारे में कहते हैं कि इस्लाम ये विभाजनवादी पंथ है। वो मनुष्य को इस्लामी एंड नॉन इस्लामी ये दो ही डिवीजन में वो विभाजित करता है। और नॉन इस्लामी में वो चाहे ईसाई हो, जू हो, हिंदू हो, दलित हो, ब्राह्मण हो, हर कोई उसमें आता है। यानी एक तो पक्ष है उसका इस्लामी, दूसरा पक्ष है नॉन इस्लामी। तो नॉन इस्लामी में कहाँ कास्ट होती है? छब्बीस ग्यारह का हमला हुआ, किसी दलित को रिजर्वेशन दिया था क्या उन्होंने? सबको मार दिया जो सामने आ गए। तो जब वो ए के फोर्टी सेवन लेकर के आते तो कोई रिजर्वेशन नहीं देते किसी को। तो यदि वहां पर रिजर्वेशन नहीं है तो उनको आप अलग क्यों मान रहे हैं जय भीम जय भीम का नारा लेकर के? डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर उसके आगे कहते हैं कि इस्लाम का जो बंधुत्व है, भाईचारा जो है, वो सिर्फ मुसलमानों के लिए है। उनका बंधुत्व वैश्विक बंधुत्व नहीं है, वो बंधुत्व अपने मुसलमानों के साथ रखते हैं और गैर मुसलमानों के लिए उनके मन में यदि कुछ होगा तो सिर्फ हेट होती है, सिर्फ द्वेष होता है। तो ये डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर कह रहे हैं।
तो जो अंबेडकरवादी अपने आप को कहने वाले हैं वो अंबेडकर जी का साहित्य पढ़ते या नहीं पढ़ते हैं? वो जय भीम जय भीम का नारा लगा रहे हैं। तो इसलिए ये जो कैंपेन जो चलाया गया इसको हमें समझना होगा। 2022 में महाराष्ट्र में नगर में बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती के लिए जो रैली निकली थी उसके ऊपर मुसलमानों ने आक्रमण किया। उसके बारे में कोई भी ये जय भीम जय भीम वाला कोई नहीं आया वहाँ पर। तो इसलिए उनके दृष्टिकोण से ये सारी चीज़ों को हमको समझना होगा। यदि ये सारा सब कुछ जय भीम जय भीम उनका बहुत बड़ा प्यार है, तो अफगानिस्तान में बामियान की बुद्ध मूर्ति किसने तोड़ी थी? तो जब उन्हें बुद्ध की मूर्ति नहीं चलती तो आपका पंथ कहाँ से चलेगा, आपका मत कहाँ से चलेगा? और इसलिए इन बातों को हमें जानना चाहिए। आगे भीमा कोरेगांव ये हर बार कहा जाता है, इसमें भी बहुत बड़ा षड्यंत्र है। उस गांव का नाम भीमा कोरेगांव नहीं है, उस गांव का नाम कोरेगांव भीमा है, क्योंकि संगम कोरेगांव में होता है और भीमा नदी का संगम होता है। लेकिन वो भीम पहले आना चाहिए, इसके लिए भीमा कोरेगांव उसको चेंज किया गया। तो ये जो चीज़ है कि कैसे ये पॉलिटिक्स होता है, उसमें जो महाराष्ट्र में शिव प्रतिष्ठान नाम से संगठन चलाते हैं पूज्य संभाजीराव भिड़े गुरुजी, उनके लिए पुलिस स्टेशन में जाकर के बताया गया कि नहीं वो थे वहां पर, वो पथराव कर रहे थे, उनके ऊपर पुलिस केस हुआ। बीजेपी की सरकार रहते हुए उनके ऊपर पुलिस केस हुआ। और जब वो इंसिडेंट हुआ उस समय पे न्यूज़ रिपोर्ट्स में आ रहा था कि एनसीपी के एक ex home minister Jayant Patil, उनकी माता का निधन हुआ था और उनके घर के अंदर पूज्य संभाजीराव भिड़े गुरुजी उस समय पे वहां पर उपस्थित थे, लेकिन फिर भी पुलिस केस हुआ। क्यों? क्योंकि बहुत बड़ा प्रेशर है। यानी एक्स होम मिनिस्टर के घर में पूज्य संभाजीराव भिड़े गुरुजी है, फिर भी कोई कह रहा है नहीं मैंने देखा कि वो पथराव कर रहे थे। मतलब एक ही व्यक्ति सांगली में भी हो सकता है और पुणे में भी हो सकता है, फिर भी पुलिस केस हुआ। और अब ये केस 2018 में हुआ, 2022 में अब पुलिस ने कहा कि हमें कोई एविडेंस नहीं मिला, अब वो मुक्त है। चार साल के लिए उनके ऊपर ये आरोप लगा। तो ये एंटी इंडिया फोर्सेस कैसे काम कर रही है, और अब तो खुला हो गया कि कोरेगांव भीमा का सारा का सारा इंसिडेंट वो किसी Hindu ने नहीं चलाया था, वो तो ब्रेकिंग इंडिया फोर्सेस वाले सारे जो जितने सारे अर्बन नक्सल्स है वो सब क्यों अरेस्ट है? स्टैन स्वामी से लेकर के सारे लोगों के जो नाम आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं? तो इसलिए गौतम नवलखा हो या जितने भी बाकी सारे, वो सभी जो है वो उसी मूवमेंट में थे। इसलिए मैं एक लास्ट पॉइंट बोल करके मेरा विषय यहाँ पर समाप्त करूँगा।
कि ये जो जय भीम जय मीम या ये सारा जो चल रहा है, हमें एक इतिहास का एक उदाहरण देखना होगा कि जोगेंद्रनाथ मंडल, इस नाम को आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए। जोगेंद्रनाथ मंडल ये जैसे भारत के पहले कानून मंत्री डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर बने, तो मुस्लिम लीग को सबसे बड़ा सपोर्ट यदि किसी ने दिया तो डॉक्टर जोगेंद्रनाथ मंडल ने दिया। उस समय पे बंगाल में 80 लैक्स, 80 लाख की संख्या उस समय पे वहाँ पर दलितों की थी, उनके सबके नेता वो थे। उन्होंने कहा कि भारत के विभाजन को आप मान्यता दीजिए, क्योंकि जिन्ना ने मुझको कहा है कि मुसलमानों का धर्म मुसल, मुस्लिम होगा और हमारे लिए अलग होगा, इसलिए वो ट्रीटमेंट हमें नहीं मिलेगी। और इसलिए उन्होंने भी उस समय पे जय भीम जय मीम का नारा लिया और वो पाकिस्तान में चले गए। जैसे यहाँ पर संविधान सभा का अध्यक्ष डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को चुना गया, वैसे वहाँ पर भी उनको संविधान सभा का अध्यक्ष चुना गया, लेकिन एक दिन के लिए। दूसरे दिन मुसलमानों ने ऑब्जेक्शन लिया, दूसरे दिन उनके पास से वो संविधान सभा का अध्यक्ष पद निकाल लिया। और फिर 1947 में वो वहां पर गए, 1950 में वही जोगेंद्रनाथ मंडल पीड़ित होकर के पाकिस्तान में दलितों को न्याय नहीं मिल सकता है, हमारे साथ यहाँ अत्याचार ही हो रहा है, ये कहकर के भारत में वापस लौट करके आए। और दुर्भाग्य की बात है कि उनके साथ जो 80 लाख दलित गए थे वो आज भी वहां पर प्रताड़ित हो रहे हैं, आज भी उनके साथ अन्याय हो रहा है। तो इन चीज़ों को यदि हम देखेंगे तो जय भीम और जय मीम का क्या वास्तव है, वो तो जोगेंद्रनाथ मंडल के इससे दिखाई देता है। वो तो अपना रेजिग्नेशन लेटर में लिख करके आए, उनका रेजिग्नेशन लेटर पर बुक लिखा हुआ है कि उन्होंने जो रेजिग्नेशन लेटर लिखा लियाकत अली लियाकत अली को, उस रेजिग्नेशन लेटर में दलितों के साथ मुसलमान क्या-क्या अत्याचार करते हैं सब पूरा लिखा है। लेकिन फिर भी आज भारत में मूवमेंट क्या है, जय भीम जय भीम। तो ये इतिहास बहुत पुराना नहीं है, 75 वर्ष का पुराना इतिहास है। इसको यदि हम समझेंगे तो इन बातों को हम जानेंगे। और इसीलिए हम भारत के युवाओं को यदि हम केवल सोचेंगे कि अच्छी यूनिवर्सिटी में भेजेंगे, अच्छे स्कूल में भेजेंगे, अच्छी जगह पर भेजेंगे, तो उससे वो देशभक्त बनेंगे ऐसी कोई गारंटी नहीं है। इसलिए जब तक ये यूनिवर्सिटीज़, जब तक ये शिक्षा के संस्थान, सारे जो चीज़ें हैं, जब तक ये Hindu धर्म के अनुसार हिंदू राष्ट्र के अंदर नहीं चलते हैं, तब तक ये डिवीजन फोर्सेस होती रहेगी। इसलिए हमें भारत को हिंदू राष्ट्र बनाना होगा। इसको हिंदू राष्ट्र बनाना हमारे लिए अनिवार्य है, नहीं तो हमारे ही देश के विरोधी हमारे बच्चे हो सकते हैं। और इसलिए इन चीज़ों को हमें देखना होगा। जैसे विभिन्न हमारे शत्रु है, वैसे ही ये ब्रेकिंग इंडिया फोर्सेस भी हमारी शत्रु है। तो मुझे यहाँ पर बहुत अच्छा लगा कि गोवा के प्रवीण चौधरी जी है, यहाँ पर हमारे डॉक्टर नील माधव दास है, वो अपनी अगली पीढ़ी को लेकर के इस अधिवेशन में आए हैं कि जब तक हम ये सोच करके रहेंगे कि नहीं वो स्कूल में जा रहा है, वो तो अच्छी यूनिवर्सिटी में जा रहा है, लेकिन वो क्या बन रहा है इसके तरफ हमारा ध्यान नहीं होगा, तो हम ये नहीं ये कर सकते। और इसलिए ये सबसे बड़ी विशेषता है कि चाहे सनातन संस्था हो, चाहे हिंदू जनजागृति समिति हो, उनकी अगली पीढ़ी भी हिंदुत्ववादी रहेगी, इसकी 100% गारंटी है, क्योंकि वो सनातन धर्म से जुड़े हैं। और हमें अपने बच्चों को सनातन धर्म से जोड़ना ये बहुत बड़ी आवश्यकता है। और यह तभी जाकर के हम इस जो एक भारत विरोधी षड्यंत्र इसको रोक सकते हैं। तो इतना ही कह करके मैं अपने इस वाक पुष्प को गुरुदेव के चरणों में समर्पित करता हूँ। धन्यवाद।
जय श्री राम, छत्रपति शिवाजी महाराज की।